दोस्तों सवागत है आपका अपने चैनल इस्टेडी कलो में आपकी सफलता हमारा संकल्प जैसे कि आप सभी जानते हैं हम डेली वेसिस पर सेवन कोशन करना हैं दोस्तों रिजनिंग के सबा साड़े च्छे बजे आज सेशन का है बार बान दें जुना नहीं पुराने वीडियो जाकर जरूर देखें उम्मीद हैं आप लोगी रिजनिंग की तयारी बहुत अच्छी चल रही होगी तो आपको सातों मैसे सातों कोशन म शुरू करते हैं दोस्तों चलिए दोस्तों स्वालव करिए क्या होगा इसका अंसर एक व्यक्ति पूर्वी की ओर दस किलोमेटर चलता है और दाइं और मुड़ जाता है और फिर आट किलोमेटर चलता है फिर बाइं और मुड़ जाता है ठीक है और छे किलोमेटर चलता है वे वैक्ति आप अपनी आरम में किस दिसाम है जली से बताएंगे आप लोग चलिए आंसर कीजिए क्या होगा दोस्तों इसका आंसर चलिए देखते हैं एक वेक्ति दोस्तों आरम करता है पूर वी क्यूर चलता है दस किलो मीटर ठीक है फिर दोस्तों दाइं मुड़ जाता है और कितना चलता है आठ किलो मीटर और फिर दोस्तों बाइं मुड़ जाता है कितना चलता है दोस्त तो 6 किलम्टर अब प्रारम में किस तीसी से दोस्ती किस दिसाम एंजली से बताईगें आप लोग किस दिसाम हैं आपकी डिरेक्शन यह नहीं आपकी आपकी यह ईस्ट, यह आपकी वैस्ट, यह आपकी साउथ तो किस दिसाम में LIKE कर दया है अप लोग, चैनल पर जो भी नए हूँ हैं, चैनल को सबस्क्राइब देत नहीं रखता बहें कौन सा बताइए नमें से कौन सा बिन है आंसर कीजिए आसेट डाज नॉट ब्लॉंग तु अग्रोपेस बताइए कौन सा लग नमें से जैसा कि आप देख पा रहा है तो आपका आंसर हो जाएगा तो आपका बिल्कुल क्या होगा है साई या नंसर होगा उन लगों को आच्छें लग रहा होगा चलिए बताइए आप आपक peer लेकिए संहें कि हें आपके अच्छी तरीके लिए त्यान चलिए क्या होगा likely यह देखते हैं इस जा आपको कर रहे हैं पर इस क्रोश में लाँ बैसPER कर रही है अब बचा और बी इनमेंसे कौन सा होगा जल्ली से बताएंगे यहां लोग है यहां पर क्या वनेगी दोस्तों आपको अप्छिन बिल्कुल सही आवसर होगा ठीक है चलिए नेक्स चेट पर चलते हैं चलिए बताईए दोस्तों आपका कथनानिक्ट्सक्री कोउछन है सॉल्फ करिए इसको धोनी एक अच्छा बल्ले बाज है बल्ले बाज होशयार होते हैं सभी होशयार लोग बल्ले बाज है और धोनी होशयार है बताएं ये कौन सान इसकर लिख लेगा जली से आंसर कीजिए ये आपका गुरुब डी में आया हुआ कोश्चन है दोस्तों चलिए बताएं क्या होगा इसका आंसर गुरुब डी 2018 में चलिए आंसर कीजिए क्या होगा इसका ध्यान से करिएगा चलिए देखते हैं ठीक है दोस्तों डाइगराम से करते हैं ये आपके धोनी है धोनी क्या है दोस्तों एक अच्छे बल्ले बाज है ठीक है गुड बैट्समेन है ठीक है और सभी बल्लेवाज क्यासे होते हैं दोस्तों होशयार होते हैं इंटेलिजेंट होते हैं ठीक है यह आपका गिराब बने गया ठीक है अम उनने क्या कहा है निसकर्स कंक्लूजन में सभी होशयार लोग बल्लेवाज हैं क्या सभी होशयार लोग बल्लेवाज हो रहे हैं दोस्तों नहीं हो रहे हैं ठीक है तो आपका पहला निसकर्स क्या होगा दोस्तों गलत हो जाएगा धोनी होश्यार है तो ध्यार ना किये धोनी क्या है होश्यार है यह बिल्लकुल सभी है सारे होश्यारों के अंदर दोस्ते क्या रहा है धोनी आ ऐ미के दोस्तो आمसर कीजिये इस का जो की नमलिक्ट चित्र में डिश्यात को यह रशाता है चलिए ट्राइंगल कंट करिए जल्डज़े इन ऐसमें करेए जल्डी से क्या होगा इसकांसर बिल्गोल एट सु यह खुला तरिके से निए गा तो दोस्तो ध्यान रखिएगा आप लोग आपके जिस्वी ट्राइंगल में दोस्ते कितने बने आपके 6 ट्राइंगल बने दोस्तों आपके 16 जैसा कि आपको पता होगा जो इस तरीकी से ट्राइंगल बनते हैं दोस्तों कितने बनाते हैं मिलकर टोटल तीन बनाते हैं ठीक है आपका एक ये एक ही और ये पूरा इसी तरीके से देखिए इसमें कितने बनना है ये आपके बनना है ये पूरा एक और ये दो मिला कि तीन आपके इस तरीके से यह बनना है इसी तरीके से तीन आपके ये बनना हैं दोस्तों यह बनना है कितने नाफ कि चुकी है ठीक है नाफ के बने आया आपका दस है या आपका 11 और बाड़ बनना है आपका 12 तो आपके कितने बनता अभी तक टोटल दोस्तों 12 ट्राइंगल होगा है ठीक है चलिए और काउंड करते हैं चलिए और देखते हैं आपके 12 के बाद ठीक है 12 के बाद देखिए एक तो यह बनना है आपका 13 और एक यह बनना है आपका 14 ठीक है दो आपके और बन गाएं दोस्तों और कौन सा बनना है जल्दी से देखिए और एक आपका ये बनना है ध्यान से देखिएगा एक आपका ये बनेगा और एक आपका ये बनेगा दो और बन गए दोस्तों तो टोटल आपके कतने हो गए दोस्तों टोटल शिक्स्टीन ठीक है चलिए नेक्स कोश्चन पर शलते हैं चलिए आंसर कीजिए दोस्तों क्या होगा चलिए क्या होगा दोस्तों इसका अंसर बताईए सॉल्फ करिए क्या होगा इसका अंसर जैसे कि अब देख पा रहे हैं जो दोस्तों रियान है बिहान की मा, ठीक है, बिहान की मा की बहन, ठीक है, के पिता, इनके भी पिता के एक लोते बेटे का क्या है दोस्तों, बेटा है, ठीक है तो बताईए, जी आपके रियान हो गए, तो रियान और बिहान में दोस्तों क्या होगा, रिलेशन जली से बताईए, एक बार फिर देख बेटे हैं तो और दूसरे को यह होगा है एक दूसरे क्या होंगा दोस्तों कजन होंगे तो while लिखें तो सम्भंधित नहीं है कौन से समभंधित नहीं है कि यह वह वागद से से स्वाव सालv करेंगे श्रक्रूं करें उसको जार ऑद करेंगे जो के नहीं अब कैंठ उसे सब्सक्राइब कि अब किसी से गळिगे अच्क्ञाया है और इस exam क्स्छा Volls करanza नहीं आप का आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन डी 77 आपका क्या होगा सही आंसर होगा उमीद है आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा दोस्तों और आपको पीडियाइफ के लिए टेलिगराम चैनल जोइन करें इस खलेंगा पूने जिस्क्रिशन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों ट थेंक्यू बबाए दोस्तों